अभी आपको कम बोलना है, कम दुनिया को सुनना है, अपनी ही बातें कम बोलनी है। समझ पाए आप मार्गदर्शन आज का वचन जो आत्मा भी दे रहा है। मतलब आप ये पूरा ग्यारहवां महीना जितना भी बाकी रह चुका है, सेवन वीक आत्मिक उन्नति के पूरा होने का, यहां पर ध्यान देना कितनी ज्ञान इंद्रियां या कितने अंग, कितने हिस्से। हालेलुया। अगर ऊपर से बात करें, इसमें मैं डीप स्टडी देता हूं, आप जो होली स्पिरिट आज बात करने को कह रहे हैं। सबसे पहले दिमाग ऊपर, एक, दूसरा आंखें, तीसरा कान, चौथा मुंह, पांचवा हृदय। पांच हो गए, याद रहेंगे। अगर फेथ दिखाओ तो तो इन्हीं पांचों को यूज किया जाता है। अगर बढ़ना है आत्मिक उन्नति के लिए, इन्हीं पांचों में काम करना होता है। अगर आप अपने चरित्र को बदलने के लिए तैयार हैं, मतलब वो चरित्र ना आपका रहे जो आप में ऑलरेडी, जैसे कहते हैं मैं तो गॉड गिफ्टेड हूं, मैं तो ऑलरेडी मेरे विच ये चीज आ, मेरा इस स्वभाव, एक स्वभाव आपका अपना होता है, एक वो होता है स्वभाव जो परमेश्वर आपको देते हैं। आप कहते हैं ये मेरा अपना नहीं है, ये प्रार्थना के द्वारा आया मुझ में। जैसे आपको वो मिला, इसे बोलते हैं आपने चेंज किया, आपने बदला अपने आप को। जीसस का चरित्र देखो, और जैसे आप फास्टिंग प्रेयर में जाते हैं, नंबर होते हैं, आपके अंदर वो चरित्र एंटर दिखना शुरू हो जाता है। हालेलुया। और जैसे ही आप उस चरित्र में गए, मैं आप एक दिन एक एक व्यक्ति कुछ दिन पहले मैं इधर चर्च में आया, कोई व्यक्ति था मेरे पास, उसने कहा, कई बार मैं आता हूँ, लोग रुके होते चर्च, तो मैं रुक के उनका प्रेयर रिक्वेस्ट पूछ लेता हूँ, क्या प्रॉब्लम है, क्या चाहिए। वो कहता है ऐसे ऐसे मुझे ये चीज़, ये हीलिंग चाहिए, ये ऐसे ऐसे मसले हैं। प्रभु ने कहा इसे बोल, तू अपना चरित्र बदलने के लिए तैयार है तो मैं तुझे चंगा करने के लिए तैयार हूँ। अपना स्वभाव, मैंने कहा चरित्र समझते हो, स्वभाव, चरित्र, मन तुम्हारा कि, किस तरह का तुम्हारा विवेक है, तुम्हारा चरित्र, तुम्हारा बोलना, तुम्हारा तुम्हारे अंदर मन कैसा है, कठोर तो नहीं, चिड़चिड़ा तो नहीं, गुस्से वाला तो नहीं, छोटी छोटी बात में झिड़का, गुस्सा, क्रोध, जेलसी, नफरत, शक, तुम्हारा चरित्र क्या है। अगर तू अपने चरित्र को बदलने के लिए तैयार है, प्रभु तुझे चंगा करने के लिए तैयार है, बता शर्त मंजूर है, मंजूर है, करने के लिए तैयार है। कितनी अच्छी बात है अगर कलीसिया भी इसे अपनाए तो। समझ पाए, जो प्रभु एक के लिए बोले तो उसे सीखे तो हम वो सबके लिए बन जाती है। हालेलुया। आपको ये कहना है कि प्रभु मैं अपनी आंखों से संसार को ना देखूं, प्रार्थना में बैठकर आंखें बंद करके मैं तुझको देखूं इस आंखों से। हालेलुया। आपको कहना है प्रभु मैं अपने इन कानों से दुनिया क्या कह रही है, खबरें क्या कह रही है, टीवी क्या कह रहा है, फोन, व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब में दुनिया में क्या हो रहा है, क्या कह रही है दुनिया, क्या कर रही है, सेवकाइयां क्या कर रही है, पास्टर क्या कर रहे हैं, दुनिया क्या कर रही है, मैं दुनिया को ना सुनूं, इन कानों से मैं तुझे सुनूं। हालेलुया। तेरे भजनों को सुनूं, तेरी बातों को सुनूं, तुझे सुनूं प्रार्थना में। हालेलुया। इस मुंह से मैं अपनी बातें ही ना बोलूं, मैं तेरी महिमा की बातें बोलूं, जो कुछ भी बोलूं अनुग्रह सहित बोलूं, सुनने वाले लोग चंगे हो, उन पर अनुग्रह, उनका भला, उनका फायदा हो।
तो आपने कहना है कि प्रभु मैं वो बोलूं जिससे तेरे नाम को महिमा मिले, कि ना ही मैं संसार को देखूं संसार क्या कर रहा है, ना ही मैं संसार को सुनूं दुनिया में क्या हो रहा है, मैं तुझे सुनूं, तुझे देखूं, ना ही तो मैं संसार से ज्यादा बात करूं। इधर सारा दिन कभी दुकान में बातें, फिर दुकान में बैठ के दुकान के पड़ोसी से बातें, लोग आ रहे हैं उनसे बातें, घर में गेस्ट आ गए उनसे बातें, कभी बच्चों से बातें, कभी वाइफ से बातें, कभी माँ से बातें, कभी पिता से बातें, कभी इधर से बातें, कभी दोस्त से बातें, कभी रिश्तेदार से बातें, सबसे बातें करते हो, जीसस से बातें करना भूल जाते हो। आपको कहना है जीसस मैं तुझसे अधिक से अधिक बातें करूं। हालेलुया। आपको ये मांगनी है, आपकी ये विश होनी चाहिए, ये प्रेयर रिक्वेस्ट होनी चाहिए। और जैसे आप कब्जा मांगेंगे ऐसा, पिछली बार आपने सीखा था स्पिरिचुअल रेस्ट क्या है, आत्मिक विश्राम क्या है, स्पिरिचुअल रेस्ट में जाना क्या है, क्यों जरूरी है। इसमें जाएंगे तो प्रभु आपसे बात करेगा। अभी आपको कम बोलना है, कम दुनिया को सुनना है, अपनी ही बातें कम बोलनी है। समझ पाए आप मार्गदर्शन आज का वचन जो आत्मा भी दे रहा है। मतलब आप ये पूरा ग्यारहवां महीना जितना भी बाकी रह चुका है, सेवन वीक आत्मिक उन्नति के पूरा होने का, यहां पर ध्यान देना कितनी ज्ञान इंद्रियां या कितने अंग, कितने हिस्से। हालेलुया। तो यहां पर आपको ध्यान देना है, कान पर, आंखों पर, मुंह पर और अपने मन पर। हृदय, मन, हृदय, आत्मा, कुछ भी बोल लो। मन जो आत्मिक चीज है, हृदय मतलब वो नहीं, हृदय बदलना पड़ेगा। किसी ने हृदय को मतलब, कई हृदय को बाइबल में ऐसे समझते हैं, यदि तू अपने हृदय को, जब तक तू हृदय नहीं बदलेगा, तो इसका मतलब ये नहीं कि हृदय अपना दिल निकाल कर फेंक देना, दूसरा दिल अंदर डाल लेना। वो आपका हृदय मतलब वो अंदरूनी चीज, आत्मा, आपका मन, आपका आत्मा। एक होता है परमेश्वर का आत्मा, एक होता है आपका आत्मा, आपका मन, आपका आत्मा, मनुष्य का मन, प्रभु का मन, मनुष्य का आत्मा, परमेश्वर का आत्मा। तो आपको अपने आत्मा में, तो अगर पूरा ढांचा देखें तो हमारे पास शरीर है, हमारे पास प्राण है सबसे पहले, उसमें उसको रहने के लिए हम सबसे पहले, हम कौन है? तो सबसे पहले आत्मा आता है। परमेश्वर ने आत्मा, प्राण, शरीर किया है। हम कौन है? आत्मा। बोलो आत्मा। हम आत्मा है, हमारे पास एक मन है, हम आत्मा है। हमें रहने के लिए क्या दिया गया है? शरीर। हमें रहने के लिए क्या दिया गया है? शरीर।
जिसमें प्राण है। शरीर में क्या है? प्राण। प्राण निकल जाते हैं, शरीर मिट्टी से बना, मिट्टी में चल जाता है, चाहे दफना दो चाहे जला दो। तो हम आत्मा है, हमारे लिए रहने के लिए शरीर दिया गया। तुम्हारा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है, तो इस ये रहने के लिए है और इसमें प्राण है। तो इसीलिए आपको ये ध्यान देना है। तो आपकी आत्मा, आपका मन, आपका हृदय, आपकी आंखें, आपके कान, आपका बोलना और आपके विचार। अगर ऊपर से बात करें, इसमें मैं डीप स्टडी देता हूं, आप जो होली स्पिरिट आज बात करने को कह रहे हैं। सबसे पहले दिमाग ऊपर एक, उसके बाद नीचे आ जाती, शायद आंखें आ जाती, चलो थोड़ा सा आगे, क्योंकि सुनना और कान का ओके, देखना ज्यादा कनेक्शन है आंखों का दिमाग से, ओके। दूसरा आंखें, तीसरा कान, चौथा मुंह, पांचवा हृदय। पांच हो गए, याद रहेंगे। अगर फेथ दिखाओ तो तो इन्हीं पांचों को यूज किया जाता है। अगर बढ़ना है आत्मिक उन्नति के लिए, इन्हीं पांचों में काम करना होता है। मतलब अगर तुम्हारे सिर, जहां दिमाग में चिंता है, टेंशन है, बोझ है, तुम रिलैक्स नहीं हो, तुम दुखी दुखी चलो अलग हो गए, तुम टेंशन में हो, तुम बोझ हो, तुम डिप्रेशन में हो, तुम पूरी चिंता में हो, घटी में हो, कहां कहां होगा, कैसे होगा, किस रीति से होगा, समझ नहीं आ रहा है, पूरी तरह से चिंता में हो, रिलैक्स नहीं हो, मेंटली रिलैक्स नहीं हो। स्पिरिचुअल रिलैक्स आप कर रहे हैं, मेंटली रिलैक्स भी आपको होना जरूरी है। स्पिरिचुअल रिलैक्स होना है, मेंटली रिलैक्स होना है, फिजिकली रूप में भी आपको रिलैक्स होना होता है कई वक्त, समझ करना। ये तीनों चीजों में आपको रिलैक्स होना जरूरी है अगर आपको लाइफ में ज्यादा काम करना है। शरीर को रेस्ट मतलब क्या है? अगर ये व्यक्ति थक थकाता ही जाएगा शरीर को, मान लो हम मीटिंग करते जाए करते जाए, शरीर भी थकता है ना, तो शरीर ही थक गया तो काम कैसे करेंगे? शरीर ही बीमार पड़ गया, शरीर को ही ओवर यूज किया, शरीर ही साथ ना दे तो आप सुसमाचार कैसे सुनाएंगे? बीमार हो तो तुम जाके सुसमाचार कैसे सुनाओगे, बोलोगे कैसे, प्रचार कैसे करोगे? ओवर गले को यूज कर लिया, गला ही बैठ गया तो प्रीच कैसे करोगे? तीन चार मीटिंग अगर हम जब डिसाइपलशिप मीटिंग होती है रोज बोलते हैं हम, सात हफ्ते लगातार मैं मीटिंग लेता हूं, सुबह दोपहर शाम, फिर सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम। सोचो अगर उसके बाद क्या उसे रेस्ट देनी पड़ती। तो इसीलिए आपको शरीर में भी आपने जब आप ओवर वर्क करते हैं, शरीर को इतना थका देते हो, शरीर को भी रेस्ट देना सीखो। थोड़ा सा इसे इसे फ्रेश करो, आप कसरत करो, घूम के आओ, रिलैक्स हो, वो रेस्ट दो इसे।
धक्का इस पे करे जाओगे वो ही बोरिंग हो जाएगा। कभी आपको स्पिरिचुअल रेस्ट में अलग हिस्से में जाना होगा। एक पास्टर को भी ये मेंटरशिप में बताते हैं कई बार हम, जरूरी होता है कि वही पास्टर आए संडे पुलपट पर, मीटिंग पुलपट, चलो जी, फिर वही रोज लाइफ संडे पुलपट, तो वही है, उससे अलग वो कुछ को नहीं होता उसकी लाइफ में। फिर वो ही बोझ बन जाता है, वही प्रेशर बन जाता है, क्योंकि कुछ नया नहीं है लाइफ में, कुछ नया नहीं है। नया मतलब रेस्ट नहीं है, स्पिरिचुअली रेस्ट नहीं है। कभी जैसे उस रात मीटिंग में बताया था कि एक महीना रेस्ट करो, आत्मिक तैयारी करो, आत्मिक रेस्ट है बुश, एक महीना काम करो फिर। तो इसीलिए आपको इस चीज को याद रखना है, आपको शरीर को भी रेस्ट चाहिए आपके। और कई लोग, एक व्यक्ति आया कहता है जी प्रार्थना नहीं कर पाता जी, क्यों जी? जी बहुत रात को थक जाते, ओवर वर्क हो जाता है, प्रार्थना नहीं कर पाते, थक बहुत जाते, काम बहुत होता है रात को, फिर सो जाते, नहीं कर पाती। तो मैंने कहा ओके सुबह कर लो, सुबह सुबह फ्रेश है, सुबह जल्दी उठ लो, सुबह कर लो। कहते हैं, हाँ बात तो सही है, आपको लगता है शायद आपका काम कम कर दिया जाएगा, तो ओके सुबह कर लो। तो मतलब आपको ही याद रखो, कोई उत्तर नहीं। अगर आप पूछे मैं कैसे सेट करूं, मैं आपको बताऊं आपको मैं कैसे सेट करूं, आपको ही करना है और किसी ने आपके लिए नहीं करना है। इसे करना ही करना है। कुछ भी करो, कुछ भी तकनीक पर अपनाओ, कुछ भी सोच विचार करो, कुछ भी डिसिप्लिन बनाओ, कॉपियों पर लिखो, प्लानिंग करो, पर आपको सेट करना ही करना है अपना प्रेयर लाइफ। हालेलुया। कुछ भी करो उसके लिए, कोई बहाना नहीं उसके लिए, उसको सेट करना ही होगा कुछ ना कुछ करके। तो आपको यहां पर आपको मेंटली रिलैक्स रहना है। सारा दिन दिमाग को यूज करते रहोगे, सोचते रहोगे, तो आप रेस्ट में नहीं जाओगे। तो आपके मन में अगर विचार आ रहे हैं, चिंताएं आ रही हैं, इसका मतलब चिंता विश्वास के उलट है। अपनी सारी चिंता मुझ पर छोड़ दो क्योंकि मुझे तुम्हारा ध्यान है। आप कहते हैं नहीं नहीं प्रभु मुझ, आपको मेरा ध्यान नहीं है, मैं तो चिंता करूंगा। आपको मेरा ध्यान नहीं है इसलिए मैं चिंता करूंगा। अगर आप कहें मुझे आपको मेरा ध्यान है इसलिए मैं चिंता नहीं करूंगा, है ना, ओके, इसका मतलब अविश्वास यहां पर ही है। यहां तुम रोज परखे जाते हो। आपको पता जीसस आत्मा जंगल में ले गए शैतान की तरफ उसकी परीक्षा हो। आपको पता है एक मसीह जब तक परखा ना जाए तब तक वो ग्रेट नहीं देख सकता अपनी लाइफ में। अजूब परखा गया, अब्राहम परखा गया, जीसस को आत्मा जंगल में ले गया, पहले परीक्षा हुई, समझ पाए। दाऊद अपने हालातों में परखा गया, शाऊल अपने हालातों में परखा गया, सैमसन अपने हालातों में परखा गया, यूसुफ अपने हालातों में क्या कर रहा है वो परखा गया। कुछ भी अपने आप उनकी लाइफ में नहीं हुआ, उनके सामने परीक्षाएं आई, जिन्होंने जय पाके आगे बढ़े प्रभु उनसे प्रसन्न हुआ और उन्हें ज्यादा आशीष दी। जिन्होंने जय नहीं पाई प्रभु से अप्रसन्न हुआ और उनकी लाइफ में थोड़ा ही कर पाया, कुछ पन्ने लिखे गए, उनकी किताबें खत्म।
स्टोरी खत्म। ये परमेश्वर ने निर्धारित नहीं किया था कि इसको इतना ही चलना है, सब प्री प्लान नहीं था सारा कुछ कि इसको इतना ही चलना है, इसको इतना ही चलना है, सैमसन को इतना ही चलना है, शाऊल को इतना ही चलना है। उसने कहा शाऊल ने मुझे अप्रसन्न किया, उसके ऊपर अभिषेक हट गया, अब मुझे मेरे मन के अनुसार कोई और चाहिए जिसके द्वारा मैं इस काम को आगे लेके जाऊं। ओके ओके, दाऊद मुझे मेरे मन के अनुसार मिल गया। ये सारा कुछ प्लान से नहीं था, पर उन, उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी कि वो क्या करते हैं। कई बार आप ज्यादा विश्राम में जाते हैं फिर भी गलत है। दाऊद रेस्ट में चला गया, वो शारीरिक रेस्ट में चला गया और उसने पाप किया। शारीरिक रेस्ट क्या होती है? आपने रोजे रखे, जैसे ही तैतीस रोजे खत्म हुए इतना रेस्ट लेंगे ना। अब हमने ये सीख ली है कि नहीं, एक रोजे खत्म होने वाले अगले मांगते हैं प्रभु, चाहे हफ्ते भी बाद दे दे, तीन दिन बाद दे दे, छोटे दे दे, बड़े दे दे, पर दे दे। क्योंकि हम रेस्ट में जाएंगे, शैतान उस समय हमारा समय वेस्ट करने की कोशिश करेगा, आपको डाउन करने की कोशिश करेगा, समझ पा रहे, कुछ ना कुछ रुकावट डालने की कोशिश करेगा। इसलिए लिखा निरंतर प्रार्थना में लगे रहो, परीक्षा में ना पड़ो। दाऊद रेस्ट में चला गया, ज्यादा ही रिलैक्स हो गया, चलो मेरी टीम लड़ लेगी, जो इतना रिलैक्स हो गया कि उसकी शारीरिक अभिलाषाएं जागी जब उसने औरत को देखा, पाप किया, उसके पति को भी मरवाया, फिर पहले तो आगे से आगे उसकी गलतियां बढ़ती गई, उसका चरित्र बदलता गया। समझ पाए? जब आप रेस्ट में जाते शैतान कांटा बो देता है। तूने एक दो दिन की रेस्ट ली है, तुम हफ्ते में आ जाओगे आत्मा में। तुम एक दो दिन की रेस्ट ले ली, कुछ नहीं प्रेयर की, चलो चले गए घूमने चले गए, खाने पिए तो रेस्ट करते हैं, ओके बहुत प्रार्थना कर लिया दो तीन दिन, चलो एक दो दिन ना हो, थक गए, फुल नाइट प्रेयर की, अगले अगले दिन सो लिया, कोई नहीं, दो दिन सो लिया, दूसरे दिन अपने काम कर लिए, ओके बहुत चार्जिंग की है, क्योंकि चार्जिंग होती है। पर दो तीन दिन के बाद दोबारा प्रार्थना नहीं शुरू करोगे, करोगे तो हफ्ते तक फिर से आ जाओगे, नया बल प्राप्त करते जाओ। नहीं करोगे फिर हफ्ते का रेस्ट चला गया, महीना मेहनत करनी पड़ेगी, एकदम से नहीं। दया वो भरपूरी वाली आ जाएगी, पर तुझे अपने आप, मूसा को चालीस दिन प्रभु ने बुलाया, समझ पा रहे हैं? प्रभु ने वैसे ही नहीं, दानियल को रोज तीन दिन में तीन टाइम आने के लिए कहा। दाऊद सात टाइम प्रभु के सामने जा रहा है, भजन लिखता जा रहा है, गाता जा रहा है। तो जिनके ऊपर बड़ी कॉलिंग थी, प्रभु ने उनसे बड़ा पे मांगा, ज्यादा अपने साथ रहने को भी मांगा। मेरी बड़ी बुलाहट है, मेरी बड़ी बुलाहट है। क्या तुम्हारे डिसीजन बड़े हैं? अगर तुम्हारे डिसीजन बड़े हैं तो सोचने की जरूरत नहीं मेरी बुलाहट छोटी है या बड़ी, तुम्हारी बुलाहट बड़ी होगी यीशु नाम में, हालेलुया। तुम्हारी कॉलिंग बड़ी होगी जिस हिस्से में भी करोगे। तुम्हारे डिसीजन छोटे हैं या बड़े, वो निर्धारित करेंगे, वो फैसला करेंगे किन हिस्सों में अलर्ट रहना है इस हफ्ते। दिमाग, आंखें, कान तीसरा नंबर, चौथा मुंह, पांचवा आपका हृदय, आपकी आत्मा, आपका मन। इन पांच इंद्रियों पर, ज्ञान इंद्रियां, आपके पूरे हिस्से, यहां पर आपने अलर्ट रहना है। यहीं पर आपको अपना फेथ दिखाना है। अगर कहते मैं चिंता में हूं तो आपका फेथ नहीं है। अगर आप आंखों से जो दिख रहा है उसको देख के चल रहे हो तो आपके अंदर विश्वास नहीं है। अगर आप एवरेज के हिसाब से चलते हैं, अगर दिखने के हिसाब से, कई बार हम आंखों से देखते हैं, ओके एवरेज के हिसाब से हम क्या देखते हैं इतना, पर प्रभु फिर मोहर लगाते हैं विश्वास से, पर मैं ये देखता हूं। हालेलुया। एवरेज के हिसाब से हमने ये भवन इतनी जल्दी नहीं देखा था, पर मैंने कहा था लेना है हमें जल्दी इस साल में, तो हमने विश्वास से इसे लिया। समझ पा रहे? जनवरी फरवरी तक हमने एवरेज सोचा था, पर विश्वास से क्या है, इसी महीने में प्रभु कहता है सब फिनिश्ड, कोई आगे नहीं। पर परमेश्वर बड़ा महान है।